हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं मनोज एक बार सभी का पुनः स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं यानी आरएस से लेकर के छोटी से छोटी एग्जाम यानी आरएस आरपीएससी के द्वारा जितने भी एग्जाम होते हैं, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा जितने भी एग्जाम होते हैं, ठीक है, उसमें अगर बात करें राजस्थान पुलिस कांस्टेबल है, राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर है, सीईटी, पीटीटी, बीएसटीसी, ठीक है, और इसके साथ में अगर बात करें REET first grade, second grade, RS, जितनी भी राजस्थान में परीक्षाएं हुई आज तक, उन सभी परीक्षाओं में जितने भी आरएस में चाहे कोई भी एग्जाम हो जिसमें 1857 की क्रांति से संबंधित आज तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे के सारे क्वेश्चन मैं आपको इस वीडियो में हल करवाने वाला हूं। ठीक है, इस वीडियो में अगर बात करें तो आपको 1857 की क्रांति से संबंधित आपका एक भी क्वेश्चन है वो इस वीडियो से बाहर आपका नहीं जाने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में अगर बात करें टोटल आपके जो क्वेश्चन अगर बात करें पचास चौपन लगभग आपके क्वेश्चन है, पचास मान के अगर हम चलते हैं तो पचास आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है। अब पचास क्वेश्चन के साथ साथ आपको और क्या मिलेगा, पचास क्वेश्चन के साथ अगर बात करें तो यहाँ पर इसके साथ में आपको मिलेगा प्रत्येक क्वेश्चन जो है इसके नीचे इस प्रकार की आपको व्याख्या मिलेगी, और व्याख्या में अगर बात करें लगभग प्रत्येक क्वेश्चन की व्याख्या में चार क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो इसको अगर बात करें तो लगभग आपके इस वीडियो में दो सौ ढाई सौ क्वेश्चन है और ये राजस्थान की एक भी ऐसा आपको वीडियो नहीं मिलने वाला है। ठीक है, तो इसमें आपको पूरा आपको कंटेंट है वो मिल जाएगा एक ही वीडियो में। 1857 की क्रांति से संबंधित आपको कहीं पर भी और नया वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं रहेगी। तो सबसे पहले बिना किसी देरी के सेशन को स्टार्ट करते हैं। सेशन को स्टार्ट करने से पहले सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर देना। हम इतनी मेहनत से वीडियो बनाते हैं, इतना जल्दी से हम आपको सामने प्रस्तुत करते हैं वीडियो को, ठीक है, तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं। पहला क्वेश्चन है कि अंग्रेजों के शासनकाल में राजस्थान में पॉलिटिकल रेजिडेंस का मुख्यालय कौन सा था या कहाँ पर था, ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर है अजमेर। आपको पता होगा अजमेर और मेरवाड़ आपने नाम सुना होगा, वो राजस्थान में जब एकीकरण हुआ था तब ये क्या थी वो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है, अगला इसकी देखिए व्याख्या देखिए, व्याख्या में क्या लिखा हुआ है कि राजपूताना रेजिडेंसी जिसकी स्थापना अगर बात करें तो 1832 में हुई। ये राजस्थान पुलिस कांस्टेबल में क्वेश्चन पूछा था दो हज़ार जो इक्कीस बाईस में एग्जाम हुआ था उसमें कि राजपूताना रेजिडेंसी की स्थापना कब हुई थी, तो 1832 में हुई थी। और राजपूता रेजि राजपूताना जो रेजिडेंसी है इसका जो मुख्यालय था वो कहाँ पर था दोस्तों, अजमेर में था। यहाँ का जो मुख्य अधिकारी था, कहाँ का, राजपूत जो रेजिडेंसी इसका जो मुख्य जो इसका अधिकारी था वो एजीजी कहलाता था। एजीजी का मतलब होता है एजेंट टू गवर्नर जनरल। तो वो कौन था दोस्तों, वो यहाँ पर आपको इसका जो प्रथम जो अध्यक्ष था वो था मिस्टर लॉकेट। ठीक है, कौन था दोस्तों, मिस्टर लॉकेट था। और 1857 की क्रांति के समय अगर बात करें जो एजीजी था उसका नाम था लॉर्ड जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस। कौन था दोस्तों, जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस। इसका ये राइट आंसर होने वाला है option number D. Next question देखिए, ये कित, कितनी बार एक क्वेश्चन है वो रिपीट हो चुका है और यही दोस्तों क्वेश्चन है वो हर बार ऐसा आता है कि Rajasthan history, art and culture और ज्योग्राफी, ये तीन ऐसे टॉपिक है राजस्थान जीके से संबंधित। यहाँ से हर बार क्वेश्चन है वो नया नहीं बनता है। क्यों नहीं बनता है? क्योंकि जितने भी अभी तक क्वेश्चन इस टॉपिक से संबंधित बनने वाले थे वो सारे के सारे बना लिए एग्जामिनर ने। अभी वही क्वेश्चन है वो हर बार है वो रिपीट होता है, तो वही क्वेश्चन आपको है वो याद करना है। दूसरा क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की विलुप्त विप्लव के समय राजपूताना रेजिडेंसी में एजेंट टू गवर्नर जनरल यानी एजीजी कौन था? ठीक है, तो इसका राइट आंसर अगर बात करें तो ऑप्शन नंबर आपका डी होगा, जो अभी हमने ऊपर पढ़ा था, Patrick Lawrence, George Patrick Lawrence इसका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर हम बात करते हैं इसकी, देखिए व्याख्या, अधीनस्थ संधि के तहत राजपूताना रेजिडेंसी अजमेर की स्थापना जो हुई थी, है ना, राजपूताना रेजिडेंसी जिसका मुख्यालय अजमेर में है, और राजपूताना रेजिडेंसी की जो स्थापना हुई थी वो 1832 में हुई थी। एजीजी यानी एजेंट टू गवर्नर जनरल इसका मुख्य वो अधिकारी हुआ करता था, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह के समय राजस्थान एजीजी का जो कौन था? राजस्थान का जो एजीजी था यानी एजेंट जो गवर्नर जनरल था वो अगर आपसे पूछा जाए तो उसका नाम था जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस। ये क्वेश्चन देख सकते हैं R M S S B J E N में पूछा था, ठीक है। ये तीन बार क्वेश्चन है वो रिपीट हो चुका है और हर बार क्वेश्चन है वो रिपीट ही होता है, ठीक है। अधीनस्थ संधि के तहत राजपूताना रेजिडेंसी अजमेर की स्थापना 1832 में की गई थी। एजीजी यानी एजेंट टू गवर्नर जनरल इसका मुख्य अधिकारी था और मुख्यालय इनका अगर बात करें तो अजमेर था, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, के विद्रोह के समय मेवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट कौन था? बिल्कुल करेक्ट आंसर अगर बात करें तो इसका राइट होगा कप्तान सार्स, ठीक है। बटन अगर बात करें तो मेजर जो बर्टन था ये तो कोटा का था, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। पॉलिटिकल एजेंट मेवाड़ का अगर बात करें तो मेजर सार्वस था। मारवाड़ का अगर बात करें तो मारवाड़ का दोस्तों कौन था? मेक मोशन था दोस्तों, कौन था? मेक मोशन, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ये अगर ज्ञात करना है मेक मोशन तो ठीक है, म से मोशन, तो मो से मोशी का लड़का कहाँ पर रहता है? मारवाड़ में रहता है, आपको ये ध्यान में रखना है। तो मेक मोशन कहाँ कहाँ का था दोस्तों? मारवाड़ का रेजिडेंस का था। जयपुर का अगर बात करें तो कर्नल ईडन था दोस्तों, कौन था? कर्नल ईडन, ये आपको ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इतिहास में तांत्या टोपी को फांसी देना ब्रिटिश सरकार का अपराध समझा जाएगा और आने वाली पीढ़ी पूछेगी कि इस सजा के लिए किसने स्वीकृति दी है और किसने पुष्टि की है। यह कथन किसने कहा था? पटवार प्री में एग्जाम क्वेश्चन पूछा था 2016 में। तो इसका राइट आंसर होगा कैप्टन सार्वस, जो कहाँ का था दोस्तों? कैप्टन सार्वस अगर बात करें जो अभी हमने ऊपर पढ़ा था, कैप्टन जो सार्वस था वो माँ मेवाड़ जो था उदयपुर वगैरह वहाँ का वो एजेजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ इनके थोड़ी सी व्याख्या देख सकते हैं। कैप्टन सी एल सर्वस मेवाड़ यानी उदयपुर का पॉलिटिकल एजेंट था। इतिहास में तांत्या टोपी को फांसी देना ब्रिटिश सरकार का अपराध समझा जाएगा और आने वाली पीढ़ी पूछेगी कि सजा के लिए किसने स्वीकृति दी, किसने पुष्टि की, ये जो इसका वो ये इसमें आंसर था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा कूट है वो सम्मिलित नहीं है। यहाँ पर दोस्तों एक साइड में आपके राज्य दिए हुए थे, यानी उस समय अगर बात करें ये जो अंग्रेजों के टाइम ये राज्य थे और एक साइड में वो पॉलिटिकल एजेंट, ठीक है। कौन से जिले में कौन से पॉलिटिकल एजेंट था वो आपको यहाँ पर है वो मिलान करना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कोटा का, तो कोटा का मेजर बर्टन था, बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। और अगर हम बात करें उदयपुर के बारे में तो उदयपुर में अगर देखें तो तो कोटा का मेजर बर्टन था और उदयपुर में अगर बात करें यानी मेवाड़ में अगर बात करें तो सार्वस था, बिल्कुल सही है। और जयपुर में तो लॉरेंस नहीं था, बिल्कुल ये गलत आंसर है। तो इसका राइट इसमें पूछा था कौन सा कूट है वो सुमेलित नहीं है। तो ये जो तीन ऑप्शन है जयपुर वाला ये सुमेलित नहीं है। जयपुर का कौन था दोस्तों? ईडन था, ठीक है। भरतपुर का मेजर निक्सन, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब हम बात करते हैं इनकी व्याख्या के बारे में। मेजर जो मेवाड़ का था अगर बात करें तो वो सार्वस था। कोटा का अगर बात करें पॉलिटिकल एजेंट मेजर बर्टन था। भरतपुर का मेजर निक्सन जिनको मॉरिसन कहते हैं। मारवाड़ यानी जोधपुर का मेक जो मोशन था वो कहलाता है और जयपुर का कर्नल ईडन कहलाता। तो ये करेक्ट आंसर होगा जयपुर का कर्नल ईडन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन में यानी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में आहुआ ठाकुर के विद्रोह के समय जोधपुर का महाराजा कौन था? जोधपुर का महाराजा पूछा है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय आहुआ ठाकुर के विद्रोह के समय। तो उस समय अगर बात करें तो तख्त सिंह वहाँ के जो क्या थे दोस्तों, महाराजा थे जोधपुर की, आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला हम देख सकते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मारवाड़ यानी जोधपुर का महाराजा कौन था दोस्तों? तख्त सिंह था, बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के शुरुआत के समय उदयपुर में ब्रिटिश रेजिडेंस कौन था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत के समय उदयपुर में ब्रिटिश जो रेजिडेंट यानी जो एजेंट था वो कौन था? अभी हमने ऊपर पढ़ा था कैप्टन सार्वस, आपको ध्यान में रखना है, मेजर बर्टन कोटरा का था, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं रियासत शासक और पॉलिटिकल एजेंट, ये सारणी जो है वो आप सभी को याद होनी चाहिए। यहाँ से क्वेश्चन है वो ज़्यादा आने की संभावना होता है। अगर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित अगर ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं तो वो यहीं से आते हैं। अब यहाँ पर आपको किस प्रकार याद करना, देखिए ये आप सभी यह जो है वो सभी क्या है, रियासतें हैं। अब इन रियासतों के शासकों के नाम है और उस समय रियासतों के जो पॉलिटिकल एजेंट थे यानी अंग्रेजी जो शासक वहाँ पर रखे गए थे अंग्रेजी गवर्नमेंट के द्वारा, वो कौन कौन से उनके पॉलिटिकल एजेंट थे। मेवाड़ का अगर बात करें उस समय जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मेवाड़ का शासक अगर आपसे पूछा जाए तो स्वरूप सिंह था। अगर आपसे पूछा जाए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मेवाड़ का जो पॉलिटिकल एजेंट कौन था, आपको लिखना है मेजर सार्वस, बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर है। मारवाड़ या जोधपुर का तख्त सिंह महाराजा था उस समय अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय। ये सारे अगर बात करें तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय, ठीक है। अब यहाँ पर इनके जो एक साइड में ये, ये इनकी रियासतें हैं, ये इनके शासक थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय, और ये जो रियासत थे उनके जो पॉलिटिकल एजेंट थे वो यहाँ पर आपको ये नाम सारे के सारे आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान राजस्थान में ब्रिटिश छावनियाँ कितनी थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर अगर बात करें तो ब्रिटिश छावनियाँ, आप देखो इनको याद रखनी है अगर आपको, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में ब्रिटिश छावनियाँ कितनी थी? तो कितनी थी दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी सही होगा, छः। तो छः से छावनियाँ और छः से छः, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना। अगर आपसे पूछा जाए छः छः छावनियाँ तो छः से आपको छः, ये आपको ध्यान में रखना, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहाँ पर देख सकते हैं कौन कौन सी थी, तो यहाँ पे लिखा हुआ है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में छह ब्रिटिश छावनियाँ थी। पहला नसीराबाद जो अजमेर में सबसे पहले विद्रोह हुआ था, आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। देवली जो टोंक में सबसे छोटी जो छावनी थी, एरिनपुरा वर्तमान पाली में आती है। सर्वाधिक विद्रोह पूर्विया सैनिकों द्वारा। नीमच मध्य प्रदेश में आती है वर्तमान में। ब्यावर अगर बात करें तो यहाँ पे आती है अजमेर में। मेरों की छावनी है वो अजमेर वाला कहलाती है वहाँ पर, क्योंकि मेर जाति के लोग है वो ज़्यादा रहते हैं। छठी खेरवाड़ा उदयपुर में जो आती है, जो भीलों की छावनी कहलाती है, ठीक है। यहाँ पर ब्यावर, खेरवाड़ा छावनियाँ दो ऐसी छावनियाँ थी जिन्होंने क्रांति में भाग नहीं लिया था। कौन सी क्रांति? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्यावर जो अजमेर में आती है और खेरवाड़ा जो उदयपुर में आती है, इन्होंने दोनों ने भाग है वो नहीं लिया था। जोधपुर राज्य के किलेदार जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन में आउवा में क्रांतिकारियों ने मौत के घाट उतार दिया था, अभी हमने ऊपर पढ़ा था। तो इसका राइट आंसर अगर बात करें तो अनार सिंह बिल्कुल करेक्ट आंसर है। किलेदार अनार सिंह जोधपुर लीजियन यानी एरिनपुरा सैनिकों के जो खेरबा स्थान पर ठाकुर जो कुशाल सिंह चंपावत ने यहाँ पर उनकी भेंट हुई थी, यानी भेंट का मतलब है मिलना, ठीक है, तथा उसके नेतृत्व में है जो आ, करने की वो मांग की थी। बिठोड़ा का युद्ध आपको ध्यान में रखना कब हुआ था? आठ सितंबर अठारह सौ सत्तावन को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो ये क्वेश्चन पूछा गया था हाल ही में, ठीक है, कि बिठोड़ा जो युद्ध है इनका संबंध है वो कौन से इतिहास में किस घटना से संबंधित पूछा है। तो बिठोड़ा का जो युद्ध अगर आपसे पूछा जाए तो आपको लिखना आठ सितंबर अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं दोस्तों, बहुत ही जल्द देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर अपना बारह है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय जोधपुर का शासक कौन था? अभी हमने ऊपर आपको जो सारणी बताई थी उसके अकॉर्डिंग अगर बात करें तो इसका राइट आंसर होगा तख्त सिंह महाराजा वहाँ के शासक थे। यानी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मेवाड़ यानी जोधपुर के जो महाराजा थे तख्त सिंह, तख्त सिंह ने कुशल राज सिंघवी के नेतृत्व में सेना वो कहाँ पर भेजी थी? अजमेर भेजी थी। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मेजर स्पॉटिसवुड व कर्नल ब्यूनबारी की जो हत्या है वो कहाँ पर हुई थी या कौन सी छावनी में हुई थी? ब्यूनबारी की हत्या, न्यूबारी की हत्या जो हुई थी वो अगर बात करें तो ये अपने नसीराबाद में हुई थी। अगर बात करें यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का राजस्थान में प्रथम विद्रोह अगर पूछा जाए तो कहाँ पर हुआ था? नसीराबाद में हुआ था। कब हुआ था? अट्ठाईस मई पंद्रह सौ, सॉरी, अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। पर यहाँ पर अगर बात करें तो जो पंग, जो पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री जो आ, नामक जो एक टुकड़ी थी उन्होंने बंगाल से बुला करके अजमेर के तारागढ़ दुर्ग में वो शिविर लगाकर इन्होंने ट्रेनिंग दी गई थी। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में छावनी बोर्ड की स्थापना कहाँ पर की गई? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राजस्थान की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर होगा नसीराबाद, ठीक है। नसीराबाद अगर बात करें तो यहाँ पर कौन से क्षेत्र में आता है आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नसीराबाद में विद्रोह करने वाली जो बटालियन थी वो कौन सी थी? अभी हमें ऊपर पढ़ा था, तो इसमें अगर राइट आंसर है पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। यानी कि यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजस्थान में अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन को नसीराबाद जो अजमेर में आता है, ये वहाँ से हुई थी। इनका कारण यह था कि जो यानी कि जो अजमेर स्थित जो पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री जो थी उनको कहाँ पर भेज दिया था दोस्तों? अजमेर उनको स्थानांतरित, सॉरी नसीराबाद उनको है वो स्थानांतरित कर दिया था। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रथम जो संग्रह हुआ था वो कहाँ पर हुआ था? तो ये आंसर इसका राइट आंसर होगा नसीराबाद। राजस्थान में विप्लव कहाँ पर है वो प्रारंभ हुआ था? विप्लव कहाँ पर प्रारंभ हुआ था? तो ये नसीराबाद में हुआ जो अजमेर में स्थित है, वहाँ का एजीजी था जो जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस, ठीक है। नीमच छावनी में तीन जून अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में पहला स्थान जहाँ से अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह शुरू हुआ था, अभी हमने ऊपर पढ़ा था नसीराबाद अजमेर में आता है। वहाँ पर अगर बात करें, कारण यह था कि जो ब्यावर था वहाँ से दो जो मेर रेजिमेंट है उनको बुला करके पंद्रहवीं जो नेटिव जो थी, ठीक है, उनको जो नसीराबाद भेजना और चर्बी में लगे जो कारतूस थे उनको हटाने का आदेश के, ठीक है। और यहाँ पर अगर बात करें तो अंग्रेज जो एक अधिकारी था न्यूबरी, उनको वहाँ पर है वो मौत के घाट है वो उतार दिया था नसीराबाद में, ठीक है, अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन के टाइम। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन में पहला विद्रोह कब और कहाँ पर हुआ था? तो अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन नसीराबाद बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्या कारण था वो यहाँ पर है वो लिखा हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय नसीराबाद छावनी में कौन सी नेटिव इन्फेंट्री नियुक्त थी? तो आपको यहाँ पे बताना है जो पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री थी, बिल्कुल करेक्ट आंसर था। कारण क्या था वो यहाँ पे वो लिखा हुआ आप एक बार पढ़ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कोटा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता था? अठारह सौ सत्तावन के कोटा में जो विद्रोह हुआ उसका नेता था, इसका राइट आंसर होगा मेहराब खान, बिल्कुल डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। यहाँ की जो आप देख सकते हैं इनकी व्याख्या वो यहाँ पर आपको क्वेश्चन है वो कुछ एक मिल जाएंगे। अगला हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कोटा का शासक, ये रीट में दो हज़ार ग्यारह में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका राइट आंसर अगर हम बात करें तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा महाराव राम सिंह जो द्वितीय था वो इनका करेक्ट आंसर होगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कोटा में प्रमुख नेता जय दयाल तथा मेहराब खान ये कहाँ के निवासी थे? यानी जय दयाल कहाँ का निवासी था और मेहराब खान है वो कहाँ का निवासी थे, यह क्वेश्चन है वो पूछा था। इसका जो राइट आंसर अगर बात करें तो आप ये व्याख्या देखनी है क्योंकि ये जो चारों ऑप्शन थे वो चारों के चारों इसमें गलत थे। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सबसे बड़ा विद्रोह कोटा में पंद्रह अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। इसका नेतृत्व अगर बात करें तो जय दयाल जो कामा कहाँ के थे? कामा भरतपुर के थे दोस्तों। कहाँ के थे? कामा भरतपुर के थे। वो पूर्व वकील कोटा महाराव तथा मेहराब खान करौली। यानी अगर बात करें तो ये अपने कहाँ से थे दोस्तों? जयदयाल अगर बात करें कामा भरतपुर के थे और ये कहाँ के थे दोस्तों? तो कोटा के थे। ये आपको ध्यान में रखना है, सॉरी करौली के थे। अगला हम बात करते हैं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान मेजर बर्टन और उसके पुत्र कहाँ पर मारे गए थे? मेजर बर्टन तो वो बटन है वो किसके होते हैं दोस्तों? बटन तो कोट के होते हैं। तो मेजर बर्टन जो था वो कहाँ का था दोस्तों? वो कोटा में, कोटा से संबंधित है, वहाँ का पॉलिटिकल एजेंट था। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कोर्ट के बटन यानी मेजर बर्टन कोटा से संबंधित था, आपको ध्यान में रखना है।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के कोटा राज्य में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? दोस्तों जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर देना प्लीज़, हमारी यह आप हमें मोटिवेट करते हैं ताकि हम भी ये वो आपको समय पर है वो वीडियो जल्द से जल्द आपको प्रोवाइड करवाएँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के कोटा राज्य में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? वेरी बिल्कुल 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 है वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका जो राइट आंसर अगर बात करें तो right answer option number C होगा, लाला जय दयाल और मेहराब खान, ठीक है। अभी हमने ये ऊपर भी क्वेश्चन है इसको हल कर रखा है। अब देखो, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सबसे बड़ा विद्रोह कोटा में हुआ था। निम्नलिखित में से किन अफसरों की हत्या 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को कोटा के विद्रोही राजकीय सेना ने की थी? इसका राइट आंसर अगर बात करें तो ऑप्शन नंबर बी होगा, और बी में अगर बात करें तो बी और सी यानी मेजर बर्टन और एक और था उसका पुत्र था जिसका नाम क्या था दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा मेजर बर्टन और सेडलर, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, यह आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, कंपनी अधिकारी जिसकी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान कोटा में हत्या की गई थी। कोटा में हत्या तो आपको पता ही मेजर बर्टन की की थी, बिल्कुल इसका right answer option number C होगा। ये पुलिस सब इंस्पेक्टर में क्वेश्चन है वो पूछा था। अगला क्वेश्चन है कि अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के या विद्रोह के समय कोटा में अंग्रेजी पॉलिटिकल एजेंट कौन था? तो वहाँ का जो पॉलिटिकल एजेंट था ऑप्शन नंबर सी है मेजर बर्टन, बिल्कुल इसका करेक्ट है। यहाँ पर हम बात करते हैं दोस्तों, एक और यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो प्रारंभ हुआ था, जो आरंभ हुआ था, वो सर्वप्रथम राजस्थान में 28 मई अठारह सौ सत्तावन को नसीराबाद अजमेर से हुआ था। ये आपको ध्यान में रखने योग्य बातें हैं। अब हम बात करते हैं ये जो अठारह सौ सत्तावन की दोस्तों क्रांति है, इस क्रांति का जो दोस्तों प्रतीक चिन्ह था वो था दोस्तों रोटी और कमल का फूल, ये आपको ध्यान में रखना है। कंपनी अधिकारी जिसकी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान कोटा में हत्या कर दी गई थी। बार बार क्वेश्चन रिपीट होता है लैंग्वेज चेंज के आधार पर। Right answer option number B होगा। ये फर्स्ट ग्रेड ग्रुप सी में क्वेश्चन है वो रिपीट हो चुका है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन है वो कोटा में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का है वो प्रमुख नेता था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जय दयाल, बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा। इनकी व्याख्या आप वहां पर देख सकते हैं। कहा मेहराब खान ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था? तो मेहराब खान ने राजस्थान में कहां पर अठारह सौ सत्तावन के कौन से स्थान से इन्होंने वो नेतृत्व किया था? तो अगर बात करें तो कोटा से किया था, बिल्कुल याद है आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और यहाँ पर अगर बात करें मेजर और सर्जन जो थी उनकी हत्या कर दी गई थी कौन से में? कोटा में, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय। अगला हम देख सकते हैं अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में कोटा के महाराव की सहायता के लिए किस राज्य ने सैनिक सहायता भेजी थी? बिल्कुल बिल्कुल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर होगा करौली। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सबसे बड़ा विद्रोह कोटा में हुआ था और यहाँ का विद्रोह जन विद्रोह या जनता द्वारा किया गया विद्रोह था, जिसमें राजकीय सेना ने जो क्रांतिकारी था उन्होंने वहाँ पर इन्होंने वो साथ दिया था। अगला क्वेश्चन है, चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा राजस्थान के कहाँ के क्रांतिकारियों ने दिया था? वेरी वेरी करेक्ट आंसर अगर बात करें तो एरिनपुरा शान, ये आपको ध्यान में रखना है ना।
क्या है? चलो दिल्ली मारो फिरंगी। तो यार इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों बिल्कुल एरिनपुरा छावनी होगा। और वहाँ पर किसने दिया था ये देखिए, एरिनपुरा में 21 अगस्त को एजेंट टू गवर्नर जनरल के पुत्र को मार करके विद्रोह कर चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा देते हुए दिल्ली को कूच किया था, यानी दिल्ली की ओर चल पड़े। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में छह सैनिक छावनियां थी, यहाँ पर वो लिखी हुई हैं। अगला क्वेश्चन है 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को जो बिथोड़ा है, अब सॉरी वो अभी पहले ही हमने युद्ध बता दिया था, तो 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को बिथोड़ा नामक स्थान पर अगर बात करें तो कुशाल सिंह की सेना ने जोधपुर की राजकीय सेना को पराजित किया था। यानी अगर आपसे पूछा जाए बिथोड़ा का युद्ध तो 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। किनके मध्य हुआ था? तो वहाँ का जो ठाकुर था कुशाल सिंह और जो जोधपुर की जो राजकीय सेना थी उसके मध्य वो यह युद्ध हुआ था। ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, कुशाल सिंह की पराजय के बाद ब्रिटिश सेना ने आहुआ पर कब्जा किया था, यानी बिथोड़ा युद्ध के बाद में, ठीक है। तो उसमें कुशाल सिंह की यह जो पराजित हो गई थी उसमें अगर बात करें तो उन्होंने जो कब्जा किया था वो किया था 24 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को, और बिथोड़ा का युद्ध हुआ था 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में आहुआ का विद्रोह किसके नेतृत्व में हुआ था? आहुआ का विद्रोह जो हुआ था दोस्तों वो ठाकुर कुशाल सिंह के नेतृत्व में हुआ था, और यहाँ पर चोलावास जो युद्ध है वो 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। चेलावास जो युद्ध इसका संबंध अगर पूछा जाए तो ये जेल प्रहरी में 8 सितंबर 2017 में क्वेश्चन है, वो रिपीट हो चुका है, पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर अगर बात करें तो आहुआ के विद्रोह से संबंधित है चेलावास का युद्ध, और चेलावास का युद्ध 18 सितंबर 1817 आपको ध्यान में ये रखना है बिल्कुल, ठीक है। और मोक जो मिशन है वो वहाँ पर मारा जाता है। अगला क्वेश्चन है स्थान जहाँ जो ठाकुर कुशाल सिंह है, आहुआ का ठाकुर कुशाल सिंह ने अपना अंतिम समय व्यतीत किया था। फर्स्ट ग्रेड संस्कृत एजुकेशन में क्वेश्चन पूछा है, राइट आंसर होगा उदयपुर, बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर है। और बिथोड़ा पाली का युद्ध हुआ था वहां पर, आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि ठाकुर कुशाल सिंह को किस ठिकाने द्वारा शरण दी गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा जो कोठारिया है, वर्तमान में अगर बात करें तो कोठारिया वो कौन से क्षेत्र में आता है वो भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो आहुआ का ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत था, अंग्रेज और मारवाड़ की सेना को परा ना मारवाड़ अंग्रेजों की सेना को पराजित किया था। कोठारिया के रावत जोध सिंह के वहां शरण ली थी। आत्मसमर्पण 8 अगस्त 1860 को नीमच में हुआ था, ठीक है। बागड़ संग्रहालय पाली में आपको ध्यान में रखना है। किस वर्ष में आहुआ का युद्ध हुआ था? तो अठारह सौ सत्तावन के समय हुआ था, बिल्कुल सी इस, इसका राइट आंसर आहुआ का जो युद्ध है वो अठारह सौ अट्ठावन में माना जाता है, ठीक है, सही तिथि के अनुसार है। उसके बाद में हम ये कह सकते हैं कि कौन से पॉलिटिकल एजेंट जोधपुर में अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में वो मारे गए हैं? तो जो मेक मोशन था वो मारा जाता है, और जो मेजर बर्टन है वो कोटा में मारा जाता है। अगला क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की या स्वतंत्रता संग्राम के स्वतंत्रता जो संग्राम हुआ था उसमें मारवाड़ में निम्नलिखित में से किस कुलदेवी की वो मूर्ति प्रेरणा स्रोत रही थी? बिल्कुल ये करेक्ट आंसर अगर बात करें तो सुगाली माता राइट आंसर है। और ये आहुआ के जो चंपावत ठाकुर उनकी वो आराध्य देवी माना जाता है।
वर्तमान में अगर ये मूर्ति के बारे में अगर बात करें तो जो वर्तमान में जो बागड़ संग्रहालय बना हुआ, जो अभी मैंने बताया था पाली, वहाँ पर उस संग्रहालय में रखी गई है मूर्ति, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि किस शासक ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सेना का नेतृत्व स्वयं किया था? बिल्कुल अगर बात करें ये करेक्ट आंसर होगा सरदार सिंह, जो बीकानेर के शासक थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम देख सकते हैं कि जो क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, राजपूताना एजेंसी की स्थापना कौन से सन में हुई थी और कहाँ पर हुई थी आपको बताना है। राजपूत एजेंसी अगर बात करें तो अजमेर में 1832 में हुई थी, ठीक है। राजपूताना रेजिडेंसी के नाम से वो जाना जाता है। मेवाड़ भील कोर, यहाँ पे कोर्प लिखा हुआ लेकिन ये कोर, ठीक है। अगर यहाँ पर बताना है कि मेवाड़ भील कोर है किस वर्ष स्थापित हुई थी, बिल्कुल करेक्ट आंसर अगर बात करें ये राजस्थान पुलिस कांस्टेबल में क्वेश्चन पूछा था, इसका right answer option number B होगा अठारह ठीक है, मेवाड़ भील कोर। अगला क्वेश्चन है 1822 में गठित मेरवाड़ा बटालियन का मुख्यालय पूछा है वीडियो में, यानी ग्राम विकास अधिकारी में क्वेश्चन पूछा हुआ है और इसका राइट आंसर होगा ब्यावर, जो वर्तमान में अजमेर में आता है। अगला क्वेश्चन है अंग्रेजों ने अपनी शरण भंग की, क्या उन्होंने अवध अपराधी अपराधिकारी नहीं किया है, अतः उन्हें यह अपेक्षा करनी चाहिए कि भारतीय सेना शपथ का अनुपालन करेंगी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संदर्भ में यह किसने कहा था? ये पटवार में क्वेश्चन है वो पूछा हुआ दोस्तों, ये क्वेश्चन राइट है, वो मोहम्मद अली जो बेग था इसका ये करेक्ट आंसर है। अगला हम क्वेश्चन देखते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के या विद्रोह के प्रति जो मेवाड़ का महाराणा था उनकी क्या नीति थी? उनकी नीति अगर बात करें तो उनकी थी अंग्रेजों को सहयोग देना। जो मेवाड़ का महाराणा था कौन सा था दोस्तों, वो आपको देखना है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं कोटारिया का रावत जोध सिंह और सलूम्बर के रावत केसरी सिंह चुंडावत ने अगुआ ठाकुर खुशहाल सिंह की मदद की थी, आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। ये राजस्थान के अगर बात करें तो दो ये भ्रष्ट जो महाराजा थे उस समय जिन्होंने अंग्रेजों की सहायता की थी बजाय राजस्थान या अपने इंडिया के सहयोग के, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय उदयपुर का महाराणा कौन था? महाराणा अगर पूछा जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रमुख रियासत और वहाँ का शासक, ठीक है। रियासत अगर बात करें उदयपुर का था स्वरूप सिंह, जोधपुर का तख्त सिंह और जयपुर का राम सिंह द्वितीय था, जैसलमेर का रणजीत सिंह आपको ध्यान में रखना, बीकानेर का सरदार सिंह। तो यहाँ पर जब पूछा है क्वेश्चन है उदयपुर का पूछा है तो उदयपुर का उस समय अगर शासक पूछा है तो उदयपुर का कौन था दोस्तों? उदयपुर का स्वरूप सिंह था। जोधपुर का तख्त सिंह, सॉरी जयपुर का तख्त सिंह, सॉरी जोधपुर का तख्त सिंह और जयपुर का राम सिंह द्वितीय। तो राम सिंह सेकंड आपको ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से आता है। अगला क्वेश्चन है राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय सिरोही रियासत का पॉलिटिकल एजेंट पूछा है। बिल्कुल करेक्ट आंसर मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, ये देख सकते हैं एक साइड में यहाँ पर रियासत है और एक साइड में इसके पॉलिटिकल एजेंट है। सिरोही का पूछा है तो जेडी हॉल आपको बताना है, उदयपुर का पूछे तो सारवस बताना है, जयपुर का पूछे तो ईडन बताना है, भरतपुर का पूछे तो मॉरिसन है, मारवाड़ का मेक मेसन है और कोटा का मेजर बर्टन है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन हम बात करते हैं दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय धौलपुर का शासक है वो कौन था? तो इसका राइट आंसर होगा भगत, जो भगवंत सिंह था और यहाँ पर इनके शासक बताए गए हैं बाकी वालों रियासतों के। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं थे। नीमच अगर बात करें तो यहाँ पर बताया गया है, सॉरी जयपुर बताया गया है कि अट्ठारह अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन को नसीराबाद जयपुर में क्रांति शुरुआत हुई थी और जयपुर रियासत में रियासत में भाग नहीं लिया था। ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी जगह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित है वो नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा जैसलमेर। अगला दोस्तों क्वेश्चन है, इसका आपको आंसर बताना है कमेंट बॉक्स में कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय जोधपुर के महाराजा तख्त सिंह ने किसके नेतृत्व में सेना है जो अजमेर भेजी थी? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? कुशाल सिंह सिंघवी, अर्जुन सिंह, हीरालाल और राव रामचंद्र। चारों में से कौन सा ऑप्शन राइट होगा? पचास और चौपनवा क्वेश्चन है, आप कमेंट में करना है। क्वेश्चन नंबर चौपन राइट आंसर कौन सा है वो आपको कमेंट करके बताना है। वीडियो कैसा लगा कमेंट कर देना और इसी प्रकार का नेक्स्ट आपको वीडियो अगर टाइम टू टाइम लेना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं और किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।